Hello friends and welcome back to another video और दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक और न्यू वीडियो में और आज किस वीडियो के अंदर आपको एक बहुती बड़िया ट्रिक के बारे में बताने वाला हूं जिसकी मदद से आपका काम और आपके फोन में कुछ आपको नया फीचर देखने को जरूर मिलेगा जैसे कि आप देखते हैं यहाँ पर स्लाइड करने पर मेरे को यहाँ पर फोन के एप्स दिख रहे हैं तो दोस्तो अगर आपको फीचर यूसफुल लगता है तो आप इस वीडियो को लाइक जरूर कीज़ेगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो इसी तरह की और वीडियो के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं और बेल नोटिफिकेशन को जरूर दबाना तभी आपको नोटिफिकेशन मिलेगा और आप आप जोइन कर सकते हैं क्योंकि जो भी मुझे इंफोर्मेशन मिलती है मैं वहाँ पर आपको सारी इंफोर्मेशन सबसे पहले दे देता हूं लिंक मैंने उसका डिस्क्रिप्शन में दे रखा है आप जा करके देख सकते हैं तो हम बात करेते फीचर के बारे में दोस्तों आज कल आपने देखोगा फोन के अंदर बहुत सारे एप्स होते हैं और इतने सारे एप्स में अगर आप कोई भी एप को ढूणेंगे तो आपको काफी सादा प्रॉब्लम होती है काफी लेट हो जाता है क्योंकि इतने सारे एप्स में आपको एप्स को ढूणना बहुत ही लेट हो जाता है यहां से मैं directly इन apps को use कर सकता हूँ और इसको और भी ज़्यादा इसमें add कर सकता हूँ जितने चाहूँ और अगर मैं दुबारा slide करता हूँ तो देख सकते हैं मेरे को पूरे phone की system apps यहां पर show हो रहे हैं तो इस तरह से देखिए आप यहां से में कोई भी app को open करवा सकते हैं जो मुझे पसंद आता है और दोस्तों इसका जो response है वो आपको बहुत ही fast मिलता है मतलब directly आप one click में एक application से दूसरी application में switch कर सकते हैं और हर एक phone के apps के ओपर यह work करता है response आपके सामने है जिससे कि आपको जो काम है phone का वो बहुत ही असान हो जाता है इसके लावा friend system app अपडेट रेक अंदर आपको screen recorder का एक update मिला है इसकी भी information मैंने telegram group पर दे दी थी इसलिए मैं आपसे कह रहा हूँ कि मुझे वहाँ पर follow कर लीजे तो update आप जरूर कीजेगा आपको feature मिल जाएंगे तो दोस्तों आप यहाँ पर देखते हैं इसको आप hide भी कर सकते हैं hide करने के बाद यह और अच्छी से work करता है किसी को पता ही नहीं चलेगा कि आप क्या use कर रहे हैं और एक काफी unique सा और smart feature आप इसे कह सकते हैं जिसमें कि आपका काम है वो बहुत ही असानी से हो जाता है आपको new animations मिलती है और काफी smooth यह feature आपको मिल जाता है पात करें इसको कैसे enable करना enable करना बहुत ही simple है इसके लिए सिर्फ आपको एक application चाहिए होगी और उसका नाम है slide bar 2 बहुत ही छोटी सी application है इसका link description में मैंने दे रखा है वहां से भी जाके download कर सकते हैं और उसको open कर लिजए जब आप इसको install कर लेते हैं अपने phone के अंदर तो friends देखिए इस shortcut application है तो by permissions तो आपको देनी पड़ेंगी कुछ permission आपको दे दीजिए इसको display or other apps को और accessibility की जिससे की यह feature ने इसके वह work करेंगे तो सारी permission को एक बार आप successfully allow करवा दीजेगा उसके बाद आपको user interface कुछ इस तरह का मिलेगा slide करने पर आपको trade दिख रही होगी यहां से आप दोस्तो show levels को enable कर सकते जिससे की आपको apps के नाम भी show हो जाएंगे इसमें आपको theme का option मिलता है मैं आपको theme में recommend करूँगा कि आप इसको transparent पर set कर दीजे इससे जो है transparent में आपको बहुत ही अच्छे एक look मिल जाता है active age के अंदर आपको यहां पर option मिलता है left, right यानि कि आपको कहां से आपको shortcut चीए दोनों तरफ से चीए तो वह भी आप use कर सकते हैं आपको depend है कि आपको कहां से असान है तो वह आप set कर सकते हैं और कुछ ज्यादा बताने के लिए handy visibility वगेरा दे रखी है तो जब आप अप देखेंगे यहां से slide करने पर आपको दोस्तों देख रहा होगा कि add apps का यानि कि आप यहां से अपने apps को add कर लिजे अब एक user के लिए important apps कौन से होते हैं जैसे कि YouTube, WhatsApp, Facebook, Insta यह सारे apps हैं जो कि आपके main main होते हैं या फिर आपको काम करते हैं उन apps को यहां पर add करके रख सकते हैं जितने चाहे उतने apps देखें यहां पर मैंने use कर लिए हैं और अभी animation भी इनके अंदर आपको मिल जाती है तो इसका जो response है वो देखिए आपके सामने है बस आपको one click करना है वो application directly open हो जाती है अगेंड slide करने पर आपको पूरे system के apps मिल जाते हैं जो कि आपको देख सकते हैं यहां पर आप काफी अच्छे से work कर रहा है दोस्तों यह feature और मैं कहुँआ कि अगर आप एक android user है तो आप इस application को जरूर ट्राय किजिएगा जिससे कि आपको जो काम है और आपके जो phone है उस उसमें आपको कुछ नया देखने को मिल जाएगा तो दोस्तों अगर आपको आज की वीडियो पसंद आईए तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा चैनले पिन नहीं होते है और सब्सक्राइब कर लो तो मिलता हूँ फिर आपसे नेक्स वीडियो में तब तक ये लिए थैंक्स वर वाचिए